हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपनी किचिन हश प्रियागे किचिन में और आज मैं आपके लिए लेकर रहे हूँ आटे के बहुत ज़्यादा टेस्टी बिस्किट की रेसिपी फ्रैंड सी बिस्किट बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं साथी हेल्थी भी हैं क्योंकि ये बिस्किट हमने आटे और मलाई से बनाए हैं आटे की ये मलाई वाले बिस्किट बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं अगर आपके बच्चे बहुत ज़्यादा मार्किट के बिस्किट खाना पसंद करते हैं, तो आप ये बिस्किट से रिप्लेस कर सकते हैं, आटे की कुकी इस खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है, साथी इसकी रेसेपी भी बहुत ज़्यादा आसान है, तो वीडियो को प यहां पर मैं add कर रहे हूं 3-4 cup powder sugar इसके बाद add करेंगे एक चौताई कप ड्राइब fruits एलाई जी कप पाउडर थोड़ा सा और अब इन सारी चीजों को mix कर देंगे यह जो मलाई लिये हैं मैंने यह fresh है लेकिन freeze में रखी हुई थी तो जब हम मलाई को direct freeze से निकाल कर फैट ना शुरू करते हैं तो उसका मक्खन बन जाता है इस वज़े से पहले मैंने इसमें चीनी एड़ कर ली और ड्राइब fruits एड़ कर लिये हैं तो इसका एक paste बन गया है अब इसमें मैंने दो चमज डाला है coconut powder दो चमज तेल के बीच और अब इसमें एड़ करेंगे हम एक कप गहूं का आटा यह नॉर्मल के हूं का आटा है जिससे हम रोटी पराटे बनाते हैं वही वाला ना इसके लिए में मोटा चाहिए ना ही बारीक चाहिए आप नॉर्मल हाथ से mix कीज़ेगा हमें इसमें कोई भी जोड़ जवस्ती नहीं करनी है और इसमें हमें जोड़ा का भी इस्तिमाल नहीं करना है और ये जो डो हम बना कर तैयार करेंगे ये हमें टाइट डो बनाकर तैहर करना है गीला नहीं करना है नहीं तो जो BCE band वो सौ Giving तो देखे मैंने अच्छे से इसका आटा गूत लिया है और यह आटा एकदम टाइट है लेकिन मैंने हलके हाथ से आटा लगाया है इसमें बिल्कुल भी हमें ताकत नहीं लगानी है तो आटे को लगा कर हमें से रिस्ट के लिए रखेंगे इसे मैं ढग देती हूं और पांच मीट के बाद आटा निकालेंगे और आप देखेंगे की आटा जो है थोड़ा सuting हो जाएगा पहले जैसे में रखा ता उससे से भी जादा वजाएगा और एकदम थोड़ा दानेदार हो जाएगा तो आप क्या करेंगे इस तरह से थोड़ा से इसको मसल लेते हैं और फिर हम इसमें एड़ करेंगे दूद तो यहां पर देखिए मैं बिल्कुल थोड़ा से दूद डाल रहे हूं एक छूटे चमज के बराबर और यह दूद डाल कर इसका वापस से हम डो बना लेंगे इसे थल के हाथ से मसलेंगे बिल्कुल भी ताकत नहीं लगानी है इस बात का जरूर से आप ध्यान रखिएगा यह अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना अब जो डो था उसके मैंने दो पार्टिशन कर लिये और यहाँ पर एक लोई ले ली है और इसे अब देखी मैं अच्छे से बेल रहे हूँ इसके जो लोई हमें बेलनी है वो बहुत जादा मोटी नहीं रखनी है और बहुत जादा पतली भी नहीं करनी है बहुत ही हलका सा हमें इसको बेलना है और फिर इस तरह से कोई भी बोटल का धकन ले ले लेजिए यह आपके पास कोई भी कटर हो कुकी कटर भी आती है कई सारे डिजाइन्स में आती हैं आप उनका भी इस्तिमाल कर सकते हैं उससे भी आप ये कट कर सकते हैं नहीं तो सिंपली बोटल के ढखकन से इस तरह से गोलगोल सरकल्स कट कर लीजे तो देखिए हमारे बिस्किट के शेप्स बनकर त्यार हो गए हैं यहाँ पर जो साइट् बहुत ही हलके हाथ से हटाईएका नहीं तो क्या है बिस्किट का शेप खराब हो जाएका अब इस तरह से निकाल कर हम इने एक साइड में प्लेट में रखेंगे जो भी बिस्किट अकर नहीं उठते हैं तो आप उन्हें धककन से खिसका कर भी ले सकते हैं जैसे कि मुझसे क्लीं नहीं पर बिस्किट कर सें एक लिए और dua प्रेट पूरी भर होई और जो च्छोटे ली फियट तो कैसे लग रहे हैं आपको ये गोल कुल बिस्किट मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा अब चलिए हमेने फ्राइ करने की तरफ चलते हैं गैस पर मैंने ओईल को गरम उने रख दिया था अब क्या कर रहे हूं मैं हापर एक बिस्किट डाल कर दिखूंगी अकर बिस्कि करके इसे set कर सकते हैं कोई भी दिक्कत नहीं है किसी भी हालात में आपके बिस्किट खराब नहीं होगे जब इस तरह सी यह टेर कर ऊपर आने लगे तो आप समझ जायेगा कि बिस्किट एकदम परफेक्ट हैं और हम बाकी बिस्किट भी इस ओयल में डाल सकते हैं तो आप आराम से हमें सेखने देना है गैस की फ्लेम को एक तम लो रखेंगे मीडियम भी नहीं रखना है और लो फ्लेम पर हमें ये बिस्किट फ्राइ करने है ये जो बिस्किट हमने सबसे पहले डाला था इसे मैं पलट दूंगी और यहाँ पर आपको छोटी चमज का ही इस्तमाल करना है क्योंकि ये जब हम फ्राइ करते हैं बिस्किट को तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते है तो तूटने की चांसे भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे इस वज़े से कड़ाई में बहुत कम बिस्किट डालने हैं आपको और इनने पलटने के लिए चमज का इस्तमाल करना है ये देख सकते हैं आपकी सारे बिस्किट अपने आप उपर आ गए हैं तैर कर बहुत ही अच्छे से फ्राइ हो रहे हैं और बहुत एच्छे खस्ता भी बनेंगे तो जब सारे बिस्किट उपर आ जाएं और इस तरह से तैरने लगें तब इस तरह से एक ही करके हमें सारे बिस्किट को पलट देना है क्योंकि एक तरफ से ही सिख गए हैं हलके से अब दूसरी साइट से भी हमें इनको सेखना है और इस तरह से पलटते हुए हमें ये बिस्किट को फ्राइ करना है एक पैच को फ्राइ होने में करीबन 8-10 मिट का समय लगता है गैस की फ्लेम को आपको एक तम लो रखना है इसे बिल्कुल भी नहीं बढ़ाएंगे अगर आपने गैस की फ्लेम बढ़ा दी तो बिस्किट दोनों तरफ से सिख जाएंगे लेकिन अंदर से कच्छे रह जाएंगे और खस्ता नहीं बनेंगे तो यहां पर देखिए बिस्किट में गोल्डन कलर आ गया है करिवन आट मिन college हो गये है और बिस्किट में बहुत अच्छा कलर आ गया है और बिस्किट दोनों साइट से अच्छे से फ्राय हो चुके है तो अब इस तरह से मैंन को बाहर निकालूंगे अभी ये बहुत जादा soft है इसलिए ने बहुत तेजी से नहीं निकालना है बहुत ही आराम से हलके हाथ से हमें काम करना है तो यहाँ पर देखिए अगर आपके पास इस तरह का कोई तार वाला ज्छाला है तो आप उससे भी निकाल सकते हैं एकी बार में सारे biscuits भी निकल आया है और बहुत ही अच्छे से फूले भी है एकतम खसता है अभी जब यह गरम रहेंगे तब आपको soft लगेंगे लेकिन जब यह पूरी तरह से ठंडे हो जाएंगे तो एकतम क्रिस्पी हो जाएंगे अब सेकेंड वेच फ्राय करने से पहले मैंने गैस की फ्लिम को बंद की सकते हैं सारे बिस्किट्स तयार हो चुके हैं और यह जो सेकंड वेच है यह भी अच्छे से फ्राय हो चुका है गोल्डन कलर आ गया है तो इसे भी हम वाइल से बाहर निकाल लेंगे और यह लिजिए हमारे आटे के खस्ता बिस्किट्स पनकर त्यार हो चुके हैं बहुत ही ज़दा टेस्टी हैं बहुत ही ज़दा यमी हैं और मार्केट्स के बिस्किट्स से कई ज़दा हैल्दी हैं क्योंकि मार्केट्स में कई सारी चीजों के इस्तमाल करके बिस्किट्स बनाए या फिर आटे के लेकिन उन्में प्रेजर्वेटिक्स भी डाले जाते हैं तो बच्चों की हैल्थ को ध्यान में रखते हुए आप पे उन्हें ये आटे के बिस्किट जरूर बना कर दीजिए का अगर आपके बच्चे होस्टल में पढ़ते हैं तब भी आप उन्हें बना कर रख सकते हैं क्योंकि एक महिने तक भी खराब नहीं होते हैं यहां पर मैंने आपको तोड़कर दिखा रही हूँ बीच में बहुत ही अच्छा गैप आया है और जब हम इन्हें तोड़ेंगे ना तो यह एक तम चार चार हो जाएंगे मतलब पूरी तरह से जैसे मार हैं उपर से क्रिस्पी हैं और बहुत ही जादा मज़ेदार हैं तो कैसी लगे आपको आज की वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताइए का वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए का चैनल को सब्सक्राइब कीजिए का साथी बैल आइकन प को सबसे पहले मिले थैंक यू सो मच पर वाचिंग